नमस्कार दोस्तों, ये मेरे मोगरे के पौधे में आप देख सकते हैं, मेरा यह मोगरे का पौधा सैकड़ों कलियों से भर गया है। इसमें जितनी भी नई नई सूट्स निकल कर आई हैं, उन सभी सूट्स में आप देख ही रहे हैं, सभी में कलियाँ बनी हुई हैं। देखिए, मोगरे का जो पौधा होता है, इसमें हमेशा जो नई सूट्स निकल कर आती हैं, उसी में कलियाँ बनती हैं और फूल खिलते हैं। इसलिए एक बार फ्लावर प्रोड्यूस करके फ्लावरिंग बंद होने के बाद मोगरे के पौधे की फिर से लाइट Pruning की जाती है। विंटर के बाद जब मोगरे का पौधा डोरमेंसी से बाहर आ रहा होता है, तब इसकी हार्ड Pruning की जाती है। फिर इसके बाद जब पौधा फ्लावरिंग करके फ्लावर प्रोड्यूस करना बंद कर देता है, तब इसकी लाइट Pruning की जाती है। लाइट Pruning में आपको सिर्फ ऐसे शाखाओं की Pruning करनी होती है जो या तो डेड हो चुके हैं या जिनकी हाइट ज़्यादा जा रही है, क्योंकि पोट में लगे पौधे तभी आकर्षक लगते हैं जब वे बुशी और डेंस होते हैं। सूखे ब्रांच, सूखी पत्तियाँ सभी को आपको हटा देना है और पौधे को एक सही शेप में लाना है, जिससे फ्लावरिंग करने पर ये ज़्यादा आकर्षक लग सके। काफ़ी कमेंट्स आते हैं कि मोगरे की Pruning कब करें। देखिए, मोगरे की हार्ड Pruning विंटर के बाद जब पहली Pruning की जाती है तब करनी होती है। इसके बाद इसका फ्लावरिंग सीजन एंड होने तक कभी भी जब इसमें फ्लावरिंग नहीं हो रही होती है तब इसकी लाइट Pruning कभी भी कर सकते हैं। मोगरे के पौधे से विंटर के बाद से रेनी सीजन के स्टार्ट होने तक के बीच में आप चार से पाँच बार फ्लावरिंग ले सकते हैं। इस पौधे से मैं इससे पहले दो बार फ्लावरिंग ले चुका हूँ, जिसमें से एक वीडियो मैं आपसे पहले भी शेयर कर चुका हूँ और अभी जो आप फ्लावरिंग देख रहे हैं यह तीसरी फ्लावरिंग है। काफ़ी व्यूवर्स के कमेंट्स आते हैं कि हमारे मोगरे में कलियां तो आ रही हैं लेकिन वो खिल नहीं पा रही हैं। यहीं पर काफ़ी लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या होता है, कौन सी Organic खाद का प्रयोग आपको करना चाहिए, वही सब कुछ मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करूंगा। दोस्तों, यह वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो अभी के अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लोग भूल जाते हैं। और हाँ, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप अब तक अपने मोगरे से कितनी बार फ्लावरिंग ले चुके हैं। दोस्तों, मोगरे का पौधा काफ़ी हेवी फीडर होता है। जितने भी तरह के न्यूट्रिशन होते हैं सभी की मोगरा खूब खपत करता है, चाहे वो नाइट्रोजन, फास्फोरस या पोटेशियम हो या माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हो, सभी की यह खूब खपत करता है। ज़्यादातर पौधों में देखा जाता है कि वह माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की खपत कम करते हैं, लेकिन मोगरे का पौधा माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को भी खूब खाता है। और चूँकि मोगरे का पौधा एक गर्म जलवायु का पौधा होता है, इसलिए इसे ऐसे Fertilizer ज़्यादा पसंद आते हैं जो गर्म नेचर के होते हैं, जिनकी तासीर गर्म होती है, जैसे Organic में गोबर की खाद और सरसों खली का लिक्विड Fertilizer. इनमें एनपीके की अच्छी क्वांटिटी होने के साथ साथ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की भी अच्छी खासी क्वांटिटी पाई जाती है।
अगर आप मोगरे में महीने में एक बार 300 से 500 ग्राम तक गोबर की खाद डालते हैं और बीच-बीच में हर 10 से 15 दिनों में एक बार mustard cake का लिक्विड Fertilizer भी डालते रहते हैं तो आपका मोगरे का पौधा न सिर्फ अच्छी फ्लावरिंग करेगा बल्कि उसमें फोलेज भी आपको ज़बरदस्त देखने को मिलेगी। पत्तियां अच्छी खासी लस ग्रीन निकल कर आएंगी और ऐसे में जब पौधा फ्लावरिंग करता है तो वो और भी ज़्यादा आकर्षक लगता है। दोस्तों, वैसे तो मैं सभी वीडियोज़ में जिन जिन वीडियो में मैंने mustard cake का Fertilizer डालते आपको दिखाया है, उन सभी वीडियोज़ में मैं आपको इसकी सही क्वांटिटी और इसे कैसे बनाया जाता है वो सभी ज़रूर बताता ही हूँ। इसके बावजूद भी काफ़ी लोगों के कमेंट्स आते हैं कि mustard cake का लिक्विड Fertilizer कैसे बनाया जाता है और ये कहाँ मिलेगा। तो दोस्तों, mustard cake का लिक्विड Fertilizer बनाने को लेकर मेरी एक सेपरेट वीडियो है। उस वीडियो का जो लिंक है वो मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप चेकआउट कर सकते हैं। और ये mustard cake जहाँ पर जानवरों के लिए चारा मिलता है वहाँ पर यह ईजिली मिल जाता है, क्योंकि इसे जानवरों को भी खिलाया जाता है। अगर एक मोगरे के पौधे के लिए mustard cake की सही क्वांटिटी की बात की जाए तो इसे आपको पाँच से सात ग्राम तक पानी में डालकर तीन दिनों के लिए छायादार जगह पर बिना ढके रख देना है। पानी आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं, जितने में गमले की मिट्टी ऊपर से नीचे तक तर हो जाए। क्वांटिटी का ध्यान आपको mustard cake का रखना है, ना कि पानी का। पानी तो कम या ज़्यादा भी चल सकता है। जब मोगरे में कलियां आ रही होती हैं तब और कलियां खिलने के लिए तैयार होती हैं तब इन दो टाइम्स पर आपको mustard cake का लिक्विड Fertilizer डालना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। बिल्कुल भी इसे स्किप नहीं करना है। और जब कलियां बननी स्टार्ट होती हैं तब के बाद से आपको मिट्टी की गुड़ाई भी नहीं करनी है, बिल्कुल ही बंद कर देनी है, क्योंकि गुड़ाई करने से जाहिर है थोड़ी बहुत जड़ें कटेंगी और पौधा स्ट्रेस लेगा और कलियों को ड्रॉप भी कर देगा। यही एक ऐसा महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन है जो मैंने आपको इससे पहले की मोगरा वाली वीडियोज़ में नहीं बताया है। तो ऐसा भी हो सकता है कि आपने इसकी गुड़ाई तब कर दी हो जब इनमें कलियां बन रही हों, इसलिए इस पॉइंट को भी आप ध्यान में ज़रूर रखिएगा। कलियां बनते समय आपको गुड़ाई नहीं करनी है। सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट की आपका जो डर है, संकोच है कि इतनी गर्मी में अगर गोबर की खाद या mustard cake वगैरह डालेंगे तो मोगरे का पौधा मर जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। बस आपको सही क्वांटिटी और यूज करने की सही टाइमिंग का पता होना चाहिए। क्वांटिटी मैंने आपको बता ही दिया है और डालने का जो सही टाइम है वो है अर्ली मॉर्निंग का टाइम या फिर जब सूर्योदय हुए ज़्यादा देर ना हुआ हो, तब आप इन गर्म नेचर वाले खाद को मोगरे में डाल सकते हैं। जब मोगरे में कलियां आकर खिलने की तैयारी में रहती हैं तब के टाइम पर आपको इसे तेज़ धूप से बचा कर रखना है, जिससे कि खिलने के बाद फूल जल्दी ख़राब ना हो, लंबे समय तक पौधों में टिके रहें। लेकिन कलियों के बनने से पहले तक इसे आपको दिन भर की तेज़ धूप में ही ग्रो करना है। खूब Watering भी करनी है, डेली Watering करनी है, हमेशा आपको इसमें मॉइस्चर बनाए रखना है।
अगर आपके गमले की मिट्टी जल्दी ड्राई हो जाती है तो आप मल्चिंग करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आपने यहाँ तक इस वीडियो को देख ही लिया है तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर कीजिएगा। मोगरे के प्रति लोगों का क्रेज बढ़ता जा रहा है। मोगरे में हमें भले ही कलर ऑप्शन नहीं मिलता है, इसमें सिर्फ वाइट कलर के ही flowers आते हैं, लेकिन इसके फूलों में इतनी तेज़ सुगंध होती है कि कोई भी इसकी ओर खींचा चला आए। शायद ही कोई हो जिसे यह फूल पसंद ना आता हो। इसलिए मोगरे के पौधे से ज़्यादा फूल लेने के लिए, सैकड़ों फूल एक साथ लेने के लिए सही जानकारी का होना भी ज़रूरी है, जो कि इस वीडियो में मैंने पूरी कोशिश भी की है। और उम्मीद भी करूँगा कि पिछली वाली मोगरा की वीडियो की तरह इस वीडियो को भी आप लोगों ने खूब पसंद किया हो। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.